नमस्कार, स्वागत है आपका IndiaNews28 में। आइए बात करते हैं बिहार की कुछ खास खबरों की।
बिहार के भागलपुर में कर्ज मुक्ति अभियान। खबर बिहार के भागलपुर में जगदीश प्रसाद राय भारतीय भागलपुर कर्ज मुक्ति अभियान के लोकसभा प्रभारी से मिलते हैं, जानते हैं उनके संस्था के बारे में। स्टेट हेड सुनील कुमार की रिपोर्ट।
जी, सबसे पहले आप हमें अपना परिचय दें IndiaNews28 को।
मेरा नाम जगदीश प्रसाद राय भारतीय है और मैं निःशुल्क कर्ज मुक्त भारत अभियान भागलपुर का प्रभारी हूँ और न्यूज़ 28 से आप आए हैं सुनील जी, bihar स्टेट हेड हैं आप। बहुत बहुत आभार आपका कि आप मेरे यहाँ आए हैं। बताइए क्या जानकारी चाहिए आपको?
जी, निःशुल्क कर्ज मुक्त अभियान, इसका मेन उद्देश्य क्या है? कहाँ तक जनता को अपने संस्था के तरफ से लाभ पहुंचाती है?
निःशुल्क कर्ज मुक्त भारत अभियान का मुख्य उद्देश्य है जो लोग व्यक्ति कर्जा ले ले करके परेशान हैं, एक कर्जा चुकाने के लिए कई कर्जा लिया है, इन्हीं इसी को कर्जे का दलदल कहा जाता है कि अगर आप एक कर्जा लिए हैं और वो चुका नहीं पा रहे हैं और आपके ऊपर मानसिक प्रताड़ित करके आपको काफ़ी परेशान किया जा रहा है रिकवरी एजेंट्स के द्वारा, बैंक के द्वारा, एन बी एफ सी के द्वारा, तो आप दूसरे से लेकर के कर्जा लेते हैं। वो साहूकार होता है जिससे कि आप रेट ऑफ इंटरेस्ट भी हाई होता है और आप कर्जे के दलदल में फंसते जाते हैं। तो ऐसे ही जो कर्जे के लोग दलदल में फंसे हुए हैं और कर्जा चुका नहीं पा रहे हैं, उन लोगों को ये अभियान जो है कर्जा माफ़ी का फॉर्म भरा करके उनको इस दलदल से निकालने का प्रयास कर रही है। और ये कर्जा माफ़ी का फॉर्म भरवा करके भारत सरकार के वित्त मंत्रालय और प्रधानमंत्री कार्यालय को जमा दिया जा रहा है और सरकार को दबाव बनाया जा रहा है कि वो आम लोगों का कर्जा माफ़ करे, क्योंकि बड़े-बड़े उद्योगपतियों का कर्जा माफ़ सरकार ने under write, write off, hair cut कर चुकी है, इसलिए आम जनता का भी कर्जा माफ़ सरकार को करना ही चाहिए।
जी, भागलपुर के लिए अभी तक कितना फॉर्म भरे हैं अपनी संस्था के माध्यम से?
हाँ, भागलपुर का लगभग मैं पिछले पंद्रह महीने से काम कर रहा हूँ, पूरे तन मन धन लगा करके अपना काम कर रहा हूँ और एक अनुमानित है, हालांकि मेरे पास पूरा डाटा नहीं है क्योंकि ऑनलाइन फॉर्म भरे जाते हैं और इसके जो भी डाटा है वो हमारे दिल्ली कार्यालय में मौजूद है। एक अनुमानित है कि कम से कम आठ से दस हज़ार लोगों का फॉर्म भरा जा चुका है। दस हज़ार तो निश्चित होना ही चाहिए। बहुत सारे लोग जुड़ रहे हैं, बहुत सारे लोगों का फॉर्म भरी जा रही है और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो हमारे सोशल मीडिया से प्रभावित होकर के, जानकारी होकर के वो ऑनलाइन गूगल पर सर्च करके ऑलरेडी फॉर्म भर देते हैं, तो इसलिए उनकी भी जानकारी हमारे पास नहीं होती है। तो कोई ज़रूरी नहीं कि अगर कोई व्यक्ति फॉर्म भर रहा है तो वो मुझसे पूछ करके ही फॉर्म भरे। पहले तो हम लोग लिंक वगैरह व्हाट्सएप पर शेयर किया करते थे, जो गूगल डॉक डॉक्यूमेंट्स हुआ करता था तो उस पर फॉर्म भर जाते थे और आपके मेल आईडी पर रिवर्ट आया करता था। लेकिन अब तो क्या है कि गूगल पर आप सर्च कर सकते हैं कर्ज मुक्त भारत अभियान, और आप आसानी से वहाँ पर फॉर्म को अपना भर करके अपना रजिस्ट्रेशन नंबर हाथों हाथ प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए बहुत सारे जो फॉर्म भरे जाते हैं वो हमें भी पता नहीं रहता है, क्योंकि वो ऑनलाइन भर दिए जाते हैं। और जो लोग हमारे कांटेक्ट में आकर के फॉर्म भरते हैं उनकी जानकारी हमारे पास में रहती है। और बाकी पूरे होल एंड सोल भागलपुर के, और जहाँ तक मुझे अनुमान है पूरे बिहार का डाटा जो भी है वो हमारे दिल्ली कार्यालय में रखा हुआ है।
आपका दिल्ली कार्यालय में हेड ऑफिस कहाँ पर है इस संस्था का?
दिल्ली में हमारा कर्ज मुक्त भारत अभियान का धार्मिक एकता ट्रस्ट का जो कार्यालय है मालवीय नगर में है, एच ब्लॉक में है, नई दिल्ली में है। वहाँ पर सारे जो है कारोबार वहीं से किए जाते हैं।
चलिए, आपके संस्था लोन समूह जो बांटा जाता है उसको किस प्रकार से अपने सहायता के माध्यम से जनता को लाभ पहुंचाती है?
देखिए, जो भी लोग कर्जा लेते हैं, विशेष करके ये देखा गया है कि उनको पता नहीं होता है कि वो कर्ज ले रहे हैं तो उनको चुकाना भी किस तरीके से है। बहुत जगह क्या है कि फोर्सली आपको कर्ज दे दी जाता है, जैसे मोबाइल ऐप लोन, समूह लोन, ग्रुप लोन, महिला ग्रुप का जो लोन होता है, ये ये आपको फोर्स करके दिया जाता है, आपको लालच दे करके दिया जाता है कि आप ले लो, और आपको उस कर्ज के जाल में फंसा लिया जाता है। आपको ज़रूरत नहीं भी रहता है तो इतना आपको फोर्स दिया जाता है कि आप लेने को मजबूर हो जाते हैं, और बाद में जब उसकी वापसी रिपेमेंट की जब स्थिति आती है तो फिर वहाँ प्रताड़ना शुरू होती है। तो ऐसी स्थिति तो पहले बंद होनी चाहिए। खास करके आरबीआई ने भी चूँकि वित्त मंत्रालय और प्रधानमंत्री कार्यालय से जो भी फॉर्म हम लोग सबमिट करते हैं वहाँ से वो सारे फॉर्म जो है आरबीआई को ट्रांसफ़र कर दी जाती है। तो आरबीआई ने भी इस पर काफ़ी इनिशिएटिव एक्शन लिया है। इंस्टेंट मोबाइल ऐप लोन वालों पर काफ़ी उसने वेरिफिकेशन करके कम से कम 2000 से अधिक लोगों का आरबीआई ने जो है उनका ऐप लोन को बंद किया है, और आने वाला समय में प्ले स्टोर से, गूगल प्ले स्टोर से सारे ऐप लोन हटा दिए जाएंगे, ऐसा आरबीआई का आदेश जारी हो चुका है। अब है ग्रुप लोन। ग्रुप महिला लोन जो है ये जो बांटे जा रहे हैं महिलाओं को, खासकर ग्रुप बना करके उनको कमेटी खिला करके, तो ये एक बहुत बड़ा जाल है। ये मैं ये नहीं कहता कि लोन मत बांटो आप, लोन के बिना आज के समय में कोई काम होता भी नहीं है। बहुत सारे काम में लोन की ज़रूरत पड़ ही जाती है, कितना भी फंड रहे आपके पास में तो आपको कुछ न कुछ आवश्यकता महसूस होती है कि अंत में कुछ पैसे और मिल जाते तो हमारा काम बन जाता। तो ये लोन लेना कोई गुनाह नहीं है और लोन न चुका पाना भी कोई अपराध है। तो आप वैसे लोगों को देखें कि ज़रूरत के मुताबिक उनको लोन दिया जाए। ऐसे लोगों को आप ज़बरदस्ती अचार का डब्बा दिखा करके, सिलाई मशीन दिखा करके महिलाओं को लोन दे रहे हैं और उनको मानसिक प्रताड़ना दे रहे हैं वसूलने के लिए और गलत राह पर उनको लेके जा रहे हैं, तो ये बहुत ही विडम्बना की बात है कि ये गांव में और समाज में इस तरह का खेल चल रहा है।
जी, आपके संस्था का मुख्य उद्देश्य क्या है भविष्य के लिए?
हमारा मुख्य उद्देश्य यही है कि जैसे भी हो आम जनता का कर्जा माफ़ी हो, आम जनता का कर्जा माफ़ कराना ही है, क्योंकि बड़े बड़े उद्योगपतियों का कर्जा माफ़ हुआ है और ये उद्योगपतियों का जो कर्जा माफ़ हुआ है वो आम लोगों का ही पैसा था। और अभी भी एक एनसीआरबी का सरकारी डाटा जो है वो आया हुआ है, जिसमें कि बताया गया है कि दो लाख करोड़ रुपया जैसे एलआईसी के पास है, बैंकों के पास में है, अनक्लेम्ड फंड्स है, वो पड़ा हुआ है। सरकार को उन लोगों को, आम लोगों के बीच में जो जन, जो कर्जे से परेशान है, उन पे उनको राहत के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। परसों ही मैंने अखबार में पढ़ा कि पच्चीस हज़ार करोड़ रुपया जो है सहारा वाले का आ, सरकार ने अपने आ, खाते में ले रही है, क्योंकि उसका कहना है कि हम जन कल्याणकारी योजनाओं में इस पैसे को खर्च करेंगे। जो अनक्लेम्ड फंड था पच्चीस हज़ार करोड़ रुपया, ये जनता का ही पैसा था। तो ऐसे ऐसे मतलब फंड्स को, अनक्लेम्ड फंड्स को आप जनता को उनके मालवी हालत को सुधारी जा सकती है, उनको उस कर्ज के दलदल से बाहर निकाला जा सकता है। जब तक जनता आर्थिक स्थिति से मजबूत नहीं होगी तो किसी भी तरीके से कोई भी विकास का काम जनता तक नहीं पहुंच पाएगी। इसलिए जनता को कर्जे से बाहर निकालना ही पड़ेगा और आम जनता का कर्जा माफ।
इस संस्था के।